धूल, इस लेख में लेखक ने धूल की जीवन में महत्ता को स्पष्ट करने का प्रयास किया, यानी मिट्टी का हमारे जीवन में क्या महत्व है यह बताने का प्रयास किया। लेखक ने धूल भरे शिशुओं को धूल भरे हीरे कह करके संबोधित किया है। धूल के बिना शिशुओं की कल्पना नहीं की जा सकती है। हमारी सभ्यता धूल के संसर्ग से बचना चाहती है, यानी धूल के संपर्क में वह आना नहीं चाहती है। लेखक आगे कहता है कि जो बचपन में धूल से खेला है, मिट्टी से खेला है, वह जवानी में अखाड़े की मिट्टी में सनने से कैसे वंचित रह सकता है। जिसने सार तत्व जीवन के लिए अनिवार्य हैं, वे सब मिट्टी से ही हमें प्राप्त होते हैं। ग्राम भाषाओं में हमने गोधूली शब्द को अमर कर दिया है। गोधूली पर कितने कवियों ने अपनी कलम नहीं तोड़ दी, यानी कितने सारे कवियों ने नहीं लिखा होगा। बहुत लोगों ने गोधूली पर लिखा है, लेकिन यह गोधूली गांव की अपनी ही संपत्ति है जो शहरों के बांटे नहीं पड़ी। श्रद्धा, भक्ति, स्नेह इनकी चरम व्यंजना के लिए धूल से बढ़कर और कोई साधन है क्या? यानी कि सभी चीज़ों से बढ़कर हमारी मिट्टी है। श्रद्धा से, भक्ति से, स्नेह से, इन सबसे आगे लेखक ने मिट्टी का स्थान बताया है। यहाँ तक कि घृणा, असूया आदि के लिए भी धूल चाटने, धूल झाड़ने आदि की क्रियाएं प्रचलित हैं, यानी हम इन शब्दों का प्रयोग करते हैं। धूल, धूली, धूली, धूरी आदि की व्यंजनाएं अलग-अलग हैं। धूल जीवन का यथार्थ है, सच्चाई है। धूली उसकी कविता है। धूली एक छायावादी दर्शन है जिसकी वास्तविकता संदिग्ध है और धूरी लोक संस्कृति का नवीन जागरण है। मिट्टी क्या है? हमारी लोक संस्कृति का, गांव की संस्कृति का एक नया जागरण है। इन सब का रंग एक ही है, रूप में अलग-अलग ये हो सकते हैं। हो ये जो धूल भरे हीरे हैं, यानी बच्चे जो हैं, जो मिट्टी में सने हुए हीरे हैं, ये लेखक ने कहा है कि सब अमर हैं।